Hi guys welcome back to my channel मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब भी आप अपने अफर्मेशन की शुरुआत I AM ये दो शब्दों से करते हो तो कैसे वो चीज़ें आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाती हैं। ये जो दो शब्द हैं I AM, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल शब्द है, क्योंकि जब आप दिल से अपने अफर्मेशन को इस I AM के साथ जोड़ कर कहते हो ना, तो वो चीज़ें आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाती है। ये I AM का मतलब क्या है? मतलब मैं। और मैं का मतलब क्या है? मैं का मतलब आपकी बॉडी नहीं है, मैं का मतलब आपका दिमाग नहीं है, मैं का मतलब आपका दिल नहीं है, ये मैं का मतलब है आपकी आत्मा जो आपके अंदर है। और आप जब किसी अफर्मेशन को पूरे अपने आप के साथ एक करके पूरे दिल से अपना के कहते हो, जैसे I am rich, I am healthy, I am lucky, I am blessed, तो ये सारी चीजें आपकी लाइफ में धीरे-धीरे मैनिफेस्ट होने लग जाती हैं, क्योंकि आप इस समय अपने फिजिकल बॉडी से ऊपर उठ के, अपने दिमाग को छोड़ के, अपनी सिचुएशन को छोड़ के, अपनी रियलिटी के बारे में सोचना छोड़ के आप अपने अफर्मेशन को सोल लेवल पे बोल रहे हो। और जब आप ऐसे अपनी चीज़ों के बारे में इस तरह से अफर्म करते रहते हो रोज़ रोज़, तो क्या होता है, वो चीज़ें जिन्हें आप मांग रहे हो वो धीरे धीरे आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होते जाती हैं। और एक दिन ऐसा आता है कि आप दिल से वैसे ही बन जाते हो जो आप मांग रहे हो उस अफर्मेशन में। और जब हम इस तरह से I AM लगाते हैं ना, अपने आप को उन चीज़ों के साथ एक करते हैं, तब वो चीज़ें हमारी लाइफ में सच में खींची आती है। ये I AM ऐसी पावर है ना जो आपके अंदर उन चीज़ों को खींचने के लिए एक अलग पॉजिटिव एनर्जी जगा देती है। आपके अंदर की जो भी शक्ति है ना, उन चीज़ों को आपकी लाइफ में लाने के लिए लग जाती है। एक अंदर की जो पावर है वो पावर आपको उन चीज़ों को आपकी लाइफ में एक्सपीरियंस कराने के लिए लग जाती है। आपको ये समझना है कि जब आप दिल से अपनी चीज़ों के बारे में बोलते हो, अफर्मेशंस बार-बार बोलते हो, तो क्या होता है, सिर्फ आप यहाँ अपने शब्दों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, वो अंदर की शक्ति अपने कामों का भी इस्तेमाल कर रही है उन चीज़ों को आपकी लाइफ में अट्रैक्ट करने के लिए। तो आइंदा जब भी आपको अपने अफर्मेशंस पे डाउट हो ना, तो याद रखना कि आपके अंदर की जो पावर है ना, वो उस अफर्मेशन को सच करने के लिए पूरा जोर लगाई हुई है। तो कभी भी आपको अपने ऊपर डाउट नहीं करना, क्योंकि अंदर की जो पावर है ना, वो चाहती है कि आप बहुत खुश रहो, बहुत हैप्पी रहो, दिल से पूरी तरह उन चीज़ों का एक्सपीरियंस करो जो आप अपने अफर्मेशन में बोल रहे हो। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.